एक नंबर सवाल, एक रेलगाड़ी 180 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही है, तो बताएं कि उसकी गति मीटर प्रति सेकंड में कितनी है। आपको चाल दे रखा है, चाल को कहते हैं एस, एस मतलब हो गया स्पीड इंग्लिश में। चाल आपको दे रखा है, कितना दे रखा है, 180 किलोमीटर प्रति घंटा, तो इसको मैंने लिख दिया 180 किलोमीटर प्रति घंटा। थ्योरी के क्लास में मैंने आपको समझाया हुआ था कि आप यहाँ पर जो देख रहे हैं ये है आपका, एक मैंने रिलेट किया था किलोमीटर प्रति घंटा और दूसरा मीटर प्रति सेकंड, दोनों को रिलेट किया था। दोनों में पूछा था बड़ा कौन, तो बड़ा था ये वाला किलोमीटर प्रति घंटा। अब जब बड़ा वाला आपको बनाना, चाल किसमें चाहिए आपको, मीटर प्रति सेकंड में कन्वर्ट करने कह रहा है, तो ये बड़ा है, आपको छोटा में कन्वर्ट करना है। तो आप क्या करिए, छोटा वाला संख्या से मल्टीप्लाई करिए। छोटा वाला संख्या बताए थे, तो छोटा वाला संख्या से क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, यानी पाँच बटा अठारह से इसको क्या करूंगा, मल्टीप्लाई करूंगा और अब करूंगा इसको सोल्व। बस इतना ही कॉन्सेप्ट है, इसके अलावा कुछ नहीं है। आपने यदि नहीं देखा है हमारा पार्ट वन तो थ्योरी वाला सेक्शन को जरूर देखिए। अब देखिए यहाँ पे दस बार में कट हो जाएगा, तो अब आप देख रहे हैं टोटल कितना हो गया, जो चाल होगा वो 50 मीटर प्रति सेकेंड होगा, 50 मीटर प्रति सेकेंड। अच्छा एक बात और, आप जो यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे हमारा किलोमीटर प्रति घंटा, ये जो ऑबली है ना, ऑबली को कहते हैं प्रति, और यहाँ ये प्रति हो गया, और हिंदी में कहते हैं पर, ये हिंदी में प्रति कहते हैं, इंग्लिश में पर कहते हैं। तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि 180 किलोमीटर कितने देर में चल रहा है, एक घंटे में। पर का मतलब एक समझना है, तो एक घंटे में जो है कोई भी गाड़ी है तो गाड़ी, हाँ रेलगाड़ी है सवाल में, तो एक घंटे में जो है रेलगाड़ी 180 किलोमीटर की दूरी कवर कर रही है। उसी चीज को जब मैंने मीटर प्रति सेकंड में कन्वर्ट किया यानी चाल, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक सेकंड में कितने की बात हो रही है, पर सेकंड, यानी एक सेकंड में जो रेलगाड़ी है वो कितनी दूर चली जाती है, 50 मीटर की दूरी को कवर कर जाती है। तो ये वाली बात समझिएगा। यहाँ पे इसको ऐसे भी बोल सकते हैं आप, एक घंटे में 180 किलोमीटर रेलगाड़ी जाती है, एक घंटा मतलब 60 मिनट, तो 60 मिनट में 180 किलोमीटर जाती है, तो ऐसे भी बोल सकते हैं। मैं आपको समझा दी, ये कॉन्सेप्ट आपको आगे काम देगा। तो चलिए आगे देखते हैं। सो हे गाइज, मैं चंदन और आपका अगेन स्वागत है EXAMPUR BHAIYA में, और आज आपके लिए लेकर आया हूँ rail sambandhit prashn, और ये आपका पार्ट टू है। इससे पहले मैंने पार्ट वन अपलोड कर रखा है, आपने नहीं देखा तो आप पहले पार्ट वन को देखिए और मैं आई बटन में उसको डाल दूंगा, आप आई बटन के थ्रू देख सकते हैं या फिर आप हमारे प्लेलिस्ट में विजिट करके देख सकते हैं। और ये है आपका आज रेलवे lucent math का चैप्टर नंबर कौन सा है, तो ये चैप्टर नंबर है आपका सोलहवां। इससे पहले मैंने रेलवे lucent math का कई सारे चैप्टर को लोड कर रखा है, आपने नहीं देखा तो आप यदि चाहते हैं मैथ मजबूत बनाना चाहते हैं, मैथ को डराना चाहते हैं और माँ बाप के सपने को पूरा करना चाहते हैं तो ज़रूर आप हमसे जुड़िए और अपने मैथ को मजबूत बनाइए और मैथ को घुटने टेकने पर मजबूर कर दीजिए। तो चलिए चलते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दो नंबर सवाल आपसे कह रहा है, एक रेलगाड़ी 20 मीटर प्रति सेकंड की चाल से जा रही है। आपको चाल दे रखा है, चाल मतलब स्पीड, स्पीड का मतलब एस। आपको चाल दे रखा है वो है 20 मीटर प्रति सेकंड है, कितना है, 20 मीटर प्रति सेकंड दे रखा है। और अब आपसे कह रहा है कि इसकी चाल कितने किलोमीटर प्रति घंटा है, आपको बताना है किलोमीटर प्रति घंटा में। आप जब यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर मीटर प्रति सेकंड में है, तो मैंने आपको बताया था ये छोटा वाला यूनिट है, आपको बड़ा वाला यूनिट में कन्वर्ट करना है। तो बड़ा वाला संख्या से मल्टीप्लाई करिए, बड़ा वाला संख्या मतलब अठारह बटा पाँच से मल्टीप्लाई करना है। और कैसे करना है तो मैं आपको बताया था ये कैसे आता है, तो आप हमारा थ्योरी सेक्शन देखें तो आपको कंप्लीट समझ में आएगा। और उसके बाद अब आप यहाँ पे कट कर सकते हैं, तो ये फोर टाइम कट होगा। और आप देख रहे हैं यहाँ पे जो न्यू चाल आया किलोमीटर प्रति आवर में, तो ये है आपका बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। और ये हो गया हमारा राइट आंसर। और उम्मीद करता हूँ ये आपको क्लियर हुआ होगा। आपको कोई भी डाउट हो तो आप तुरंत कमेंट करिए, कमेंट बॉक्स आपके लिए ओपन है। और फिर मैथ को मजबूत बनाना हो तो आप ये लाज शर्म की बातें छोड़ दीजिए। मैथ को डराना हो तो आपको ये सारा चीज़ छोड़ना ही पड़ेगा। और लाज किस बात की, आपको मैथ को डराना है, खुद नहीं डरना है। तो चलिए अगले सवाल पर। तीन नंबर सवाल, यदि एक रेलगाड़ी छियासी पॉइंट चार किलोमीटर प्रति घंटे के वेग से, वेग का कहने का मतलब है यहाँ पर चाल, के वेग से दौड़ रही है तो 10 मिनट में वह कितनी दूरी तय करेगी। देखिए मैं इसको लिखूंगा कैसे, यहाँ पे आपसे कह रहा है कि 60, आपसे सवाल में सीधा सीधा कह रहा है कि छियासी पॉइंट फोर किलोमीटर कितना दे रखा है आपको, छियासी पॉइंट फोर किलोमीटर ये कवर करता है कितना देर में, एक घंटे में। मतलब आप पहले यहाँ पे समझिए इसको, चाल है आपको कितना है छियासी पॉइंट फोर किलोमीटर प्रति घंटा, ऐसा है ना। अभी थोड़ा देर पहले मैंने आपको पहले नंबर सवाल में समझाया था, क्या समझाया था, इसका मतलब क्या हुआ, प्रति घंटा मतलब एक घंटा, एक घंटे में कितना दूरी कवर कर रहा है, ये छियासी पॉइंट चार कर रहा है। अच्छा इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ ना, आप देखना, आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप बोलना। एक घंटे को लिख रहा हूं मैं, साठ मिनट में साठ मिनट में दूरी कवर कर रहा है कितने का, छियासी पॉइंट चार किलोमीटर का। साठ मिनट में दूरी कवर कर रहा है छियासी पॉइंट चार किलोमीटर का। देखिए मैंने एक घंटे को साठ मिनट लिख दिया, कोई इशू नहीं है। अब देखिए ये साठ मिनट में इतना तो आपसे पूछ रख-, रखा है कि दस मिनट में कितना दूरी कवर करेगा, तो दस मिनट निकालना है तो उसके लिए क्या करता हूँ, तो ऐसा करूंगा छियासी पॉइंट फोर अपॉन में ये साठ मिनट आएगा और आपको जिसका वैल्यू चाहिए उस, उससे आप मल्टीप्लाई कर लो। और उसके बाद जीरो से जीरो कैंसिल हो गया और अगेन अब क्या करेंगे हम सिक्स से इसको डिवाइड करेंगे और जैसे ही हम सिक्स से इसको डिवाइड करेंगे तो हमारे पास एक नया वैल्यू निकल के आएगा। वैसे भी आप पॉइंट हटा के यहाँ पे टेन कर लो और सिक्स से डिवाइड कर लो, इजीली हो जाएगा। तो नया वैल्यू निकल के आएगा आपको फोर्टीन पॉइंट फोर किलोमीटर। तो इतना किलोमीटर जो है कवर करेगा दस मिनट में। यदि आपको समझ में नहीं आया हो तो आप थोड़ा सा बैक स्किप कर लीजिए और फिर आप अगेन से इसको देखिए, आपको समझ में आएगा, बिल्कुल समझ में आएगा। और डाउट हो तो आप हमसे कांटेक्ट करिए, टेलीग्राम है, व्हाट्सएप है, सारी जगह मैं आपको समझाऊंगा, अच्छे से समझाऊंगा यदि समझ में नहीं आता है तो। चलिए आगे चलते हैं। चार नंबर सवाल, एक रेलगाड़ी एक सौ आठ किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही है। आपको चाल दे रखा है रेलगाड़ी का, वो है आपका एक सौ आठ किलोमीटर प्रति घंटा। अब इसका तो मतलब समझ रहे हैं, मतलब एक घंटे में कितना चल रहा है, एक सौ आठ किलोमीटर कवर कर रहा है। तो यही तो चाल, इसका चाल हो गया, यानी दूरी बटे समय, तो इसको कहते हैं चाल। और इसको तोड़कर यदि आप देखिएगा तो एक घंटे में कितना कवर कर रहा है, साठ, ये एक सौ आठ किलोमीटर कवर कर रहा है। अब आपसे आगे सवाल में कह रहा है तो यह पंद्रह सेकंड में कितनी दूरी तय करेगी, तो सेम टू सेम वैसे ही लिखेंगे, आप थोड़ा सा समझिएगा, कोऑपरेट करिएगा। देखिए ये एक घंटा है ना, मैं ऐसा लिख सकता हूं ना, एक घंटे में, एक घंटे में कितना दूरी कवर करता है, एक सौ आठ करता है, एक सौ आठ किलोमीटर, ठीक है। उसके बाद इसी एक घंटा को मैं साठ मिनट लिख रहा हूं, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। तो साठ मिनट में कितना दूरी कवर करता है, तो ये भी एक सौ आठ ही होगा, एक सौ आठ किलोमीटर, है ना। अब बात की है सेकेंड का, तो मैं सेकेंड में इसको कन्वर्ट करूंगा। आपको पता है एक मिनट में होते हैं साठ सेकेंड, तो साठ मिनट में कितने हो जाएंगे, साठ गुना साठ करूंगा ना तो छत्तीस सौ सेकेंड हो गए। तो इसका मतलब ये छत्तीस सौ सेकेंड में कितना दूरी कवर करते हैं, तो ये करते हैं एक सौ आठ किलोमीटर। बस हो गया, हमें जहां तक आना था हम वहां तक पहुंच चुके हैं। और एक चीज और, आपको जो आंसर है वो आपको मीटर में दिया हुआ है, तो आप किलोमीटर को मीटर में कन्वर्ट करेंगे। तो आपको पता है कि एक किलोमीटर में एक हजार मीटर होते हैं, तो मैं ऐसा करूं कि इसमें 1000 से मल्टीप्लाई कर देता हूं तो हमारे लिए वो बेटर हो जाएगा। तो एक स्टेप और लिख लेता हूं, बस मैं ये समझाने के लिए इतना लिख रहा हूं, वरना इस इतने की हमें जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। तो देखिए ये हो गया हमारा 108 और तीन जीरो और मैं इसके साथ चिपका दूंगा। क्यों? क्योंकि अब मैंने मीटर में कन्वर्ट कर लिया। अब हमें चाहिए 15 सेकेंड में। आपको पता है 3600 सेकेंड में इतना मीटर ये कवर कर रहा है, तो 15 सेकेंड में कितना हो गया। अब हमारा कैलकुलेशन होना है। तो ये हो गया 108 पर ट्रिपल जीरो अपॉन में 3600 और गुना हमें चाहिए 15 सेकेंड में। अब करूंगा इसको सोल्व। आपको पता है डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल और 36 से आप देख लो यहाँ पे 36 तिया तीन बार में, यानी ओवरऑल ऊपर में 30 हो गया। और यहाँ पे आप करो मल्टीप्लाई, तो जैसे ही मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको एक वैल्यू निकल के आएगा 15 या 45, यानी 450 मीटर। कितना मीटर कवर होगा? 450 मीटर कवर कर लेगा मात्र 15 सेकेंड में। तो ये हो गया हमारा राइट आंसर। बाकी इतना मैं समझाने के लिए लिखा हूं, इतना लिखने की कोई जरूरत नहीं है। तो चलिए आगे 5 नंबर सवाल, 100 मीटर लंबी रेलगाड़ी 30 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चल रही है। रेलवे लाइन के पास खड़े हुए व्यक्ति को यह कितने सेकंड में पार करेगी? अब यहाँ पे आप देखिएगा जो दूरी दिया हुआ है रेलगाड़ी का वो 100 मीटर है और व्यक्ति का दूरी मैंने आपको थ्योरी क्लास में बताया था कि व्यक्ति हो गया, कोई वृक्ष हो गया, कोई पोल हो गया, कोई खंभा हो गया, इन सभी का जो भी दूरी रहता है हम नहीं जोड़ते हैं उसको। क्यों? क्योंकि रेलगाड़ी के तुलना में बहुत कम होते हैं इसके दूरी, सो हम इसको काउंट करते ही नहीं है, नहीं लिखते हैं, हम उसको निगलेक्ट कर देते हैं। तो हमें मेनली यहाँ पे आप देख रहे हैं रेलगाड़ी का दूरी मतलब दूरी दे रखा है और चाल दे रखा है और हमें निकालना है समय। तो आपको पता है चाल बराबर क्या होते हैं, दूरी बटा समय। चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय, यानी S इक्वल्स टू होते हैं d upon T. S मतलब स्पीड हो गया और d distance, T time हो गया। अभी यहाँ पे हम देखते हैं सवाल में तो आपको दे रखा है, क्या दे रखा है, दूरी तो आपको 100 दे रखा है, 100 मीटर। उसके बाद जो चाल दे रखा है आपको वो दे रखा है आपको 30 किलोमीटर प्रति घंटा दे रखा है। अब यहाँ पे जब देखेंगे तो ये तो आपको किलोमीटर में दे रखा है, किलोमीटर प्रति घंटा में, और यहाँ पर जो ऊपर में जो आपको distance है वो मीटर में है। तो क्या मैं इसको सोल्व कर दूं और आंसर निकाल दूं? नहीं, यहाँ पे गलत होगा निकालना। क्यों? क्योंकि अब आप यहाँ पे देख रहे हैं यहाँ पे मीटर में है, यहाँ पे किलोमीटर में है। सबसे पहले तो हमें दोनों को बराबर करना पड़ेगा। बराबर क्यों करें? जैसे अब मान लीजिए कि एक रेस हो रहा है, रेस में दो आदमी है, एक तो आप हो और एक है उसैन बोल्ट, जानते ही होंगे उसैन बोल्ट को। तो आप में और उसैन बोल्ट में क्या हो रहा है, रेस हो रहा है। आप हो बाइक से, यानी आप बाइक से रेस कर रहे हो और उसैन बोल्ट बस ऐसे ही रनिंग कर रहा है विदाउट किसी वाहन का। तो अब क्या होगा, बाय चांस आप रेस, वैसे ऑब्वियस सी बात है कि आपके पास बाइक है तो आप रेस जीत जाओगे, लेकिन जो देखने वाले होंगे या फिर आप जो सोचेंगे अंदर से क्या सोचेंगे, वो रेस जीत के भी आप कैसा फील करेंगे, बिल्कुल बैड फील करेंगे। क्यों? क्योंकि आप तो ये सोचेंगे अरे मेरे पास तो बाइक था तभी तो मैं जीता रेस, वरना मैं तो जीतता ही नहीं। क्यों? आपके मन में क्लियर सी बात आ जाएगी, क्योंकि दोनों के बीच रेस जो हुआ वो बराबर हुआ ही नहीं, अंतर कर दिया गया था दोनों में। तो उसी तरह आप यहाँ पे देख रहे हैं दोनों में अंतर कर दिया गया, यहाँ पे मीटर में है, यहाँ पे किलोमीटर में है। सबसे पहले तो हमको इसको भी मीटर में चेंज करना पड़ेगा। तो मीटर में चेंज करने का कहने का मतलब इसको किलो, ये चाल है ना, चाल है हमारा किलोमीटर प्रति घंटा में है, तो हम इसको मीटर प्रति सेकंड में बना देंगे तो दूर भी हमारा मीटर में हो जाएगा और ऊपर वाला दूर भी मीटर में हो जाएगा। आप देख रहे हैं ये बड़ा वाला यूनिट है, किलोमीटर प्रति घंटा, ये क्या हमारा बड़ा वाला यूनिट है। हमें बनाना है इसको छोटा वाला यूनिट, तो छोटा वाला यूनिट के लिए छोटा वाला संख्या से मल्टीप्लाई, कौन सा, पांच बटा अठारह। आप यहाँ पे नीचे में ही इसको कट कर सकते हैं, ठीक है, आप यहाँ पे नीचे में ही इसको कट कर सकते हैं। अगर नहीं कट करना हो तो इसका दूसरा भी तरीका है, क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे लिखिए सौ बटा सौ बटा तीस, सौ बटा तीस। उसके बाद देखिए यहाँ पे है पांच बटा अठारह है ना, आप इसको पलट दो और इसके साथ मल्टीप्लाई में लिख दो अठारह बटा पांच। अब इसको सोल्व करिए। अब आप इसको जैसे ही सोल्व करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर ये ट्वेंटी टाइम और फिर ये होगा सिक्स से आपका फाइव टाइम, ये होगा सिक्स से आपका थ्री टाइम, और ओवरऑल आपका जो निकल के आएगा यहाँ से आएगा आपका बारह। कितना आएगा, बारह। इसका मतलब हो गया कि बारह सेकंड में वो जो व्यक्ति खड़ा है उसको पार कर जाएगा, और ये हो गया हमारा राइट आंसर। और ये आपको क्लियर नहीं हुआ हो तो आप एक बार फिर से देखिए, और समझाने की आप मेरे ऊपर छोड़ दीजिए, मैं समझाऊंगा आपको। मैथ से आपको जो डर है ना वो बिल्कुल खत्म होगा, बस जुड़े रहना हमारे साथ यदि जुनून हो जॉब लेने की। तो चलिए अगले सवाल की ओर।
छह नंबर सवाल, चौवन किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलती हुई 180 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी प्लेटफॉर्म पर खड़े व्यक्ति को कितने समय में पार कर जाएगी? यहाँ पे जो कंपेयर हो रहा है व्यक्ति से, तो व्यक्ति का तो हमको दूरी लेना ही नहीं है, तो डायरेक्ट आप क्या करिए, दूरी बटा चाल कर दीजिए तो समय निकल जाएगा। तो दूरी है कितना, दूरी आपको पता है ये है आपका 180 मीटर, दूरी कितना है 180 मीटर, और उसके बाद चाल कितना है, तो चाल है आपका चौवन किलोमीटर प्रति घंटा। अब आप यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पे ये बड़ा यूनिट है, ये छोटा यूनिट है, ये किलोमीटर में है, ये मीटर में है, तो हमें बनाना पड़ेगा इसको भी मीटर, तभी तो बात बनेगा ना। तो इसको मीटर बनाने के लिए क्या करूंगा मैं, चौवन बटा अठारह यानी चौवन के साथ मैं क्या करूंगा, पांच बटा यानी छोटा संख्या से छोटा बनाना है, छोटा संख्या से मल्टीप्लाई कर दूंगा। आप चाहें तो इसको यहाँ पे कट कर लीजिए, कोई इशू नहीं है, या फिर इसको इसके साथ गुना करके पलट दीजिए। तो देखिए मैं यहाँ पे कन्वर्ट कर दिया पंद्रह, ये हो गया पंद्रह और ये हो गया पंद्रह, और अब डिवाइड करेंगे तो ये निकल के आएगा बारह, यानी बारह सेकेंड में जो व्यक्ति है प्लेटफॉर्म पर खड़ा उसको जो है पार कर जाएगी। तो ये हो गया हमारा राइट आंसर। और चलते हैं अपने अगले सवाल की ओर। सात नंबर सवाल, एक पचहत्तर मीटर लंबी रेलगाड़ी 20 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलती है, वह एक खड़े व्यक्ति को कितने समय में पार करेगी? तो यहाँ पे आप देख रहे हैं व्यक्ति, तो व्यक्ति का तो दूरी हम लिखने वाले हैं नहीं, तो डायरेक्ट क्या करेंगे हम, फार्मूला लगाएंगे S बराबर D अपॉन टी। तो हमें तो निकालना है, क्या निकालना है, समय निकालना है ना, तो टी चाहिए हमें, तो टी बराबर हो जाएगा डी अपॉन, ये पलट जाएगा रेशियो, तो टी बराबर हो जाएगा आपका डी अपॉन एस, यानी दूरी बटे चाल। तो दूरी है कितना, तो दूरी हमारा है पचहत्तर मीटर, आपको पता है यह है पचहत्तर मीटर, और चाल कितना है, तो चाल है बीस किलोमीटर प्रति घंटा। अब यहाँ पे है किलोमीटर में और ऊपर वाला है मीटर में, तो हमें तो मीटर इसको भी बनाना पड़ेगा मीटर प्रति सेकेंड, तभी तो ये भी मीटर ये भी मीटर हो जाएगा। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, नीचे में बीस के साथ करूंगा छोटा वाला संख्या यानी पांच बटे अठारह से मल्टीप्लाई। आप इसको यदि कर सकते हो चेंज तो बहुत अच्छी बात है, यदि नहीं कर सकते हो तो क्या करो, यानी यहाँ पे कट कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं कर सकते हो तो और भी अच्छी बात है। तब क्या करो, पचहत्तर बटा बीस लिख दो और इस गुना को यहाँ पे लिखो और संख्या को पलट दो, ठीक है। तो ये हो गया हमारा अठारह बटा पाँच। और अब मैं इसको करूंगा सोल्व, और जैसे ही सोल्व करूंगा तो कैलकुलेशन करके अब आपका आएगा आंसर, वो आएगा तेरह दशमलव पाँच सेकेंड, यानी साढ़े तेरह सेकेंड में पार कर जाएगा। तो ये हो गया हमारा राइट आंसर।
आपको थोड़ा भी ये सेशन पसंद आता हो तो हमें सपोर्ट करें, हमें आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है और मैं आपके सपोर्ट के लिए दिन रात एक कर दूंगा। और बस आपको मेहनत करना ही पड़ेगा। यदि आप चाहते हैं अपने माँ बाप के सपने को साकार करना तो मेहनत तो आपको करना ही पड़ेगा। और आपको मेहनत कराने के लिए मैं भी मेहनत कर रहा हूँ, तो मुझे देखकर आप भी मेहनत कर सकते हैं, क्योंकि जॉब तो आपको लेनी है, मेहनत मैं आपसे करा सकता हूँ। तो चलिए आगे चलते हैं। नंबर सवाल यहाँ क्या आ रहा है, एक दो सौ अस्सी मीटर लंबी ट्रेन तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से एक खंबे को कितने समय में पार करेगी। आपको समय पूछा जा रहा है और तो यहाँ पर आप देख रहे हैं खंबा, तो खंबा की हम लंबाई को यहाँ पर लिखने वाले हैं नहीं, थ्योरी में मैंने पहले ही बताया। तो सीधा सीधा क्या करेंगे, समय बराबर दूरी बटे चाल। तो दूरी आपको दे रखा है, कितना दे रखा है, तो ये है आपका 280 मीटर, ये है आपका 280 मीटर और चाल है आपका तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटा। तो ये है किलोमीटर प्रति घंटा में, यानी ये है किलोमीटर में और ये है मीटर में। तो ये तो ना इंसाफ ही है ना। अरे पहले तो बराबर करो। आपको पता है ना सुपर थर्टी का मूवी आपने देखा जरूर होगा और उसमें एक डायलॉग है, कौन सा डायलॉग, ये डरवी के रेस में घोड़े नहीं दौड़ा करते आनंद बाबू। अब सब इतना मिलकर मेहनत करेंगे, इतना ज्यादा मेहनत करेंगे कि घोड़े भी दौड़ेंगे और कुत्ते भी दौड़ेंगे, सारे लोग दौड़ेंगे। तो चलिए यहाँ पे देखिए, यह है किलोमीटर में और यह है मीटर में। तो हमें चेंज करना पड़ेगा, इस चाल को चेंज करना पड़ेगा मीटर प्रति सेकंड में। तो मैं छोटे वाले संख्या से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, तो ये हो गया हमारा पाँच बटा अठारह। आप इसको यहाँ पे कट कर लीजिए या फिर दूसरा तरीका 280 बटा में लिख लीजिए तिरसठ, और उसके बाद क्या करना होगा आपको, गुना लिखिए और इस वाले अनुपात को, ये वाला जो संख्या है पूरा का पूरा बटा इसको आप पलट दो, तो ये हो गया हमारा अठारह बटा पाँच। और इसको अब करेंगे आप सोल्व, और जैसे ही सोल्व करेंगे तो ये आपको निकल के आएगा टोटल नौ सेकेंड। कितना आएगा ये आपको निकल के आएगा, नौ नहीं आएगा, सोलह सेकेंड आएगा। ये आएगा आपका सोलह सेकेंड निकल के आएगा। कैसे, तो आप इसको यहाँ पे नौ से कन्वर्ट करो, नौ से कट करो टू टाइम, नौ से कन्वर्ट करो सेवन टाइम। अब आप देख रहे हो ये फोर्टी टाइम कट हो गया है और फिर आप देख रहे हो ये एट टाइम कट हो गया, आठ दूनी सोलह सेकेंड। तो हमारा आंसर आ चुका है सोलह सेकेंड। तो चलिए चलते हैं अपने अगले सवाल की ओर। नौ नंबर सवाल, 210 मीटर लंबी ट्रेन जिसकी गति तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटा है और अब आगे कह रहा आपसे कि एक सिग्नल पोल को वह कितने समय में पार कर जाएगी, आपसे समय पूछा जा रहा है। तो फिर से आप इसको चेंज कर लीजिए पाँच बटा अठारह से मल्टीप्लाई करके, और फिर अब आप इसको करेंगे सोल्व। कैसे करेंगे तो 210 लिखना है और बटा में तिरसठ लिखना है, और ये वाला जो आपका फ्रैक्शन है आप इसको पलट दीजिए। क्या लिखेंगे अब, अब लिखेंगे अठारह बटा पाँच और इसको करेंगे हम कट। तो जैसे ही करेंगे ये टू टाइम और ये हो गया सेवन टाइम, ये हो गया थर्टी टाइम, ये हो गया सिक्स टाइम, सिक्स टाइम। तो ओवरऑल आप देख रहे हैं ये आंसर जो हमारा निकल के आया ये है आपका बारह सेकेंड। कितना हो गया, बारह सेकेंड में वो जो सिग्नल का पोल है उसको क्या कर जाएगा, पार कर जाएगा। तो अब चलते हैं अपने अगले सवाल की ओर। सवाल नंबर, यदि एक ट्रेन की लंबाई डेढ़ सौ मीटर है, डेढ़ सौ मीटर है ट्रेन की लंबाई, मतलब दूरी दे रखा है। उसके बाद आगे कह रहा है आपसे किसी खंबे को वह बारह सेकंड में पार करती है। तो आप देख लीजिए दूरी बटे समय बराबर क्या होता है, बराबर होता है चाल। यानी आप अब आपको चाल निकालना है। आपको सवाल में कह रहा है कि ट्रेन की गति किलोमीटर प्रति घंटे में कितना है। आप देखिए यहाँ पे कितना है, आप देख रहे हैं यहाँ पे मीटर प्रति सेकेंड है। क्या है, मीटर प्रति सेकेंड। आपको बनाना है किलोमीटर प्रति घंटा, मतलब छोटा वाला यूनिट है, आपको बड़ा वाला यूनिट में कन्वर्ट करना है। तो आप क्या करेंगे, अठारह बटा पांच से मल्टीप्लाई कर देंगे और जैसे ही मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो गया थर्टी और फिर ये हो गया टू, ये हो गया थ्री, ये हो गया आपका फिफ्टीन। ओवरऑल आप देख रहे हैं फोर्टी फाइव किलोमीटर प्रति घंटा और ये हो गया हमारा राइट आंसर। और उम्मीद करते हैं ये आपको पूरी तरह से अच्छी तरह से आपको समझ में आया होगा। थोड़ा भी डाउट हो, किसी भी तरह का प्रॉब्लम हो, आप हमें तुरंत कमेंट करें। ये कमेंट बॉक्स आपके लिए ओपन है और ये चैनल आपका ही है, आपकी हमें सपोर्ट की जरूरत है तो सपोर्ट करते रहिए। और मिलते हैं फिर जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।